आयर्वे समाधान में आपका स्वागत है आज आयर्वे समाधान के इस खास वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि खाने के बीच में पानी पीने से क्या होता है फाइदा या नुकसान और अगर नुकसान या फाइदा होता है तो क्या होता है अगर आप भी खाने के बीच में पानी पीते हैं तो ये आदत जितनी जल्दी हो सके बदल लीजे हालिया अध्यन की रिपोर्ट में इस आदत को सेहत के लिए खतरनाक पाया गया है खाने के बीच में पानी या सॉफ्ट ड्रिंक पीने की आदत पेट की सेहत पर भारी बढ़ सकती है। यही नहीं ये आपके प्रतिरोधक ख्षमता को भी प्रभावित कर सकता है। जाने कैसे? इंसुलिन का इस्तर बढ़ता है खाने की बीच में पानी पीने से इंसुलिन का इस्तर बढ़ता है इससे हमारा पाचन तंतर भी प्रभावित होता है यहां तक कि खून ग्लोकोस के बढ़ने का खत्रा भी बढ़ जाता है खाने की बीच में पानी पीना मोटाबे का कारण भी बन सकता है जिहां यादत मोटाबे की वजह बन सकती है दरसल खाने की बीच में पानी पीने से पाचन तंत्र कमजोर हो जाता है और इंसुलन का स्तर भी बढ़ जाता है इसकी वज़े से शरीर में वसा का जमाब बढ़ जाता है जिससे वजन बढ़ता है अब अगला नुकसान है ऐसीडिटी जी हाँ, खाने के बीच में पानी पीने से पाचिन क्रिया धीमी हो जाती है और आपको ऐसीडिटी बनने लगती है खाना पेट में ज़्यादा देर तक रहने की वज़े से ऐसीडिटी नुकसान दायक होती है पेट छाती और गले में जलन रहती है और साथ ही आपके लिए कई तरह की बीमारिया पैदा हो जाती है तो जाना अपने की आगर आप खाने की बीच में पानी पीते थे तो इस आरत को आप आज ही बदल लीजे आयूर्वे समाधान जीवन जीने की एक बद्धती है जिसमें बताये के नुस्खे वेद्यों की राय पर आधरित होते हैं जीवन को नीरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब लाइक और शेर कीचे आयूर्वे समाधान